हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल टेस्ट 24 Hindi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किसी भी realme के स्मार्टफोन में आप उसके Notification Bar के कलर को किस तरह से चेंज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, अगर आपके पास भी एक realme का स्मार्टफोन है तो जब भी आप अपने Notification Bar को स्लाइड करते होंगे तो कुछ इस तरह का कलर आपको दिखाई देता होगा। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद Notification Bar में आप अपने मन पसंदीदा कलर को सेट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो हमारे वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए और अधिक समय ना लेते हुए आपका इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको दो तरीका बताने वाला हूँ। पहला तरीका, अगर आपके स्मार्टफोन में realme UI 2.0 run कर रहा है तो उसमें काम करेगा, लेकिन अगर आपके स्मार्टफोन में realme UI 1.0 run कर रहा है तो उसके लिए दूसरा तरीका काम करेगा। तो चलिए सबसे पहले पहले तरीके की बात करते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना है। फ़ोन की सेटिंग में आएंगे तो आपको नीचे की साइड में एक ऑप्शन मिलेगा पर्सनलाइजेशन का। सबसे पहले आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। Then उस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं इसमें कई सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगी। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले एक कलर्स का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आपको कई सारे कलर्स दिखाई दे रहे होंगे। ये बाय डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट पे सेट होगा, तो आपको इसमें से अपने कलर्स को सेलेक्ट करना है जो कलर आपको पसंद है। तो चलिए मैं किसी एक कलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं इसमें कई सारे कलर्स आपको देखने को मिल जाएंगे, तो जो कलर आपको अच्छा लगे आप वही सेलेक्ट कीजिएगा। तो कलर सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली अप्लाई पे ओके कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे देख सकते हैं Notification Bar के कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है। ना सिर्फ Notification Bar का कलर बल्कि सेटिंग में भी जाएंगे तो सेटिंग का भी पूरा कलर चेंज हो चुका होगा। कॉल, अ, डायलर में जाएंगे तो डायलर का भी कलर पूरा चेंज हो चुका होगा। तो इस तरह से बड़ी आसानी से आप realme UI 2.0 में Notification Bar के कलर को चेंज कर सकते हैं। अब चलिए बताते हैं कि जिनके फ़ोन में realme UI 2.0 का अपडेट नहीं मिला है वो कैसे चेंज करेंगे। दोस्तों, इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है पहले से। आपको सिंपली क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी। आपको सिंपली उस वीडियो पर क्लिक करना है, then उस वीडियो को देख लेना है। उस वीडियो में मैंने पूरा स्टेप बाय स्टेप मेथड बताया है कि किस तरह से आप किसी भी realme के स्मार्टफोन में जिसमें realme UI 1.0 run कर रहा है उसके Notification Bar को चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपके स्मार्टफोन में realme UI 1.0 run कर रहा है तो थोड़ा सा समय निकाल कर उस वीडियो को आप देख लीजिए। उस वीडियो को देखने के बाद आप realme UI 1.0 में भी Notification Bar के कलर को बहुत ही आसानी से चेंज कर पाएंगे। तो इस वीडियो में अगर थोड़ा भी आपको कुछ सीखने को मिला है, कुछ जानकारी मिली है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाइए, जिससे कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको मिलेगी सबसे पहले। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।